competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। साहित्य की एक झलक का जो क्रम चल रहा है उसमें इससे पहले हम लोगों ने बात किया था रीतिकाल की, और रीतिकाल के बाद जो आधु आप देखेंगे आधुनिक काल है, उस आधुनिक काल के लिए मुझे आज समय नहीं मिल पाया, इसलिए मैंने कविता पर आधारित साहित्य की एक झलक आप लोगों को देने जा रहा हूँ। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों ने कविता तो पढ़ ही लिया होगा जो आपके पाठ्यक्रम में है, और उसी पर आधारित यह प्रश्न है। साहित्य की एक झलक का जो वीडियो है ये पब्लिश होता है, सिर्फ इसमें प्रश्न होते हैं, बाकी डिटेल्स जो होता है वो हमारे पेड मेंबर्स जो पेड बैच ज्वाइन किए हैं वो पढ़ते हैं लगातार। लेकिन हमारे सभी व्यूअर्स के लिए साहित्य की एक झलक के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोगों तक पहुंचाए जाते हैं। तो यदि आप, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी वीडियो पब्लिश किया जाए तो आपको इसका लिंक जरूर मिले। निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित होने के बाद घनानंद का वास्तविक नाम क्या पड़ा? छबीले, मुरारी, नीमरू, बहुगुणी। उत्तर हो जाएगा आपका डी, बहुगुणी नाम पड़ा। डी हो जाएगा बहुगुणी, ध्यान रखना, बहुगुणी। दूसरा प्रश्न है, लाजन लपेट चितवन भेद भाई भारी, लसत ललित लोल चख तिरछानी में, छवि को सदन गोरो भाल बदन रुचिर रस निचुरत मीठी मृदु मुस्कियानी में। ये घनानंद के जो पद है इसमें किसका वर्णन है? प्रेमिका के नेत्र का वर्णन है, प्रेमिका के रूप का वर्णन है, कृष्ण के प्रेम व दर्शन का वर्णन है, या गोपी के विरह की दशा का वर्णन है? ये घनानंद का पद है, आप देखें। वैसे जो पहली पंक्ति है इसी से भी क्लियर हो जाना चाहिए कि प्रेमिका के नेत्र का वर्णन है। लाजन लपेट चितवन भेद भाय भारी, लसत ललित लोल चख तिरछानी में। यानी घनानंद यहाँ पर कह रहे हैं कि उस नायिका के चंचल नेत्रों के तिरछेपन में प्रेम के रहस्यमय गुण भावों से परिपूर्ण, लज्जा के आवरण से आच्छन्न सुंदर चितवन शोभा दे रही है। कहने का मतलब यह है कि नायिका जब संयोग की इच्छा से प्रियतम की ओर देखती है तो हृदय के अंतर्गत काम भावना से एक ओर तो उसके नेत्र तिर्यक हो जाते हैं और दूसरी ओर वो लज्जावश प्रियतम को ठीक से देख भी नहीं पाती है। छवि को सदन गोरो भाल बदन रुचिर रस निचुरत मीठे मीठी मृदु मुस्कियानी में, यानी उसका जो गौरवर्णी मुख है वो शोभा का घर है, उसका मस्तक सुंदर है और उसके मधुर मुस्कान से रस टपक पड़ता है। कहने का आशय यह है कि उसकी मंद मंद मीठी मुस्कान प्रेम रस से लबालब भरी हुई है और ऐसा लगता है जैसे उसके रस आ, उसके रस रस छलक रहे हैं।
तीसरा प्रश्न देखें, तो परवारो उर्वशी सुन राधिके सुजान, तू मोहन के घर बसी है, उर्वशी है उर्वशी समान। ये पद किसका है? अब देखिए, जब बात सुजान की आती है बहुत सारे लोग घनानंद लगा देंगे, लेकिन ध्यान रखना ये उत्तर हो जाएगा आपका बी, बिहारी का है। दोहा संख्या 25 आप देखें, बिहारी का दोहा संख्या 25 आप देखें तो ये बिहारी का है, जहां पर कहा गया है तो परवारो उर्वशी सुन राधिके सुजान, तू मोहन के उर्वशी है उर्वशी समान। यानी सुजान राधिके, तुम यह समझ लो कि मैं तुम्हारे रूप सौंदर्य पर उर्वशी जैसी नारी को भी न्यौछावर कर सकता हूँ। उसका कारण यह है कि तुम तो मेरे हृदय में उसी प्रकार निवास करती हो जिस प्रकार से उर्वशी हमारे हृदय में निवास करती है। तो यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा बी, बिहारी। अगला प्रश्न देखें, मनन करावेगी तू, मनन करावेगी तू कितना उस निश्चित जाति का जीव, अमर मरे, अमर मरेगा क्या, तू कितनी गहरी डाल रही है न्यू। उपरोक्त कामायनी की पंक्ति किसे संबोधित कर कहा गया है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान दीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप इसे अच्छे से पढ़ेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर जो पंक्ति कही गई कि मनन करावेगी तू कितना उस निश्चित जाति का जीव, अमर अमर मरेगा क्या, तो कितनी गहरी डाल रही है न्यू। तो यहाँ पर ये चिंता को संबोधित करके कहा गया है। किसको संबोधित किया गया है? चिंता को। अरे चिंता, तू मुझसे और कितना चिंतन करवाएगी? अरे मैं तो उस देव जाति का प्राणी हूँ जो अत्यंत वैभव संपन्न होने के कारण कभी चिंतन करना जान जानती ही ना थी, और जो अनंत शक्तिशालिनी होने के कारण अमर कहलाती थी, किंतु आज क्या चिंता के कारण उसी अमर जाति का जीव मृत्यु को प्राप्त होगा। अरे तू मेरे हृदय में अपना कितना गहरा प्रभाव डालती चली जा रही है। अगला प्रश्न है, कामायनी में मनु ने किसे अभाव की चपल बालिके कहा है? यह है अभाव की चपल बालिके री ललाट की श्रीरेखा, हरी भरी सी दौड़ धूप वो जलमाया की चल रेखा। तो यहाँ पर ये किसे संबोधित किया गया है? तो यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा कि यह भी चिंता को संबोधित किया गया है। हे अभाव की चपल बालिके, अरे चिंता तो अभाव की चंचल पुत्री है, क्योंकि तू सदैव अभाव के कारण ही उत्पन्न होती है। अरे तू मानव के भाग्य की दुष्ट रेखा है, दुष्ट रेखा है, क्योंकि तेरे उदय होते ही मानव को बुरे अक्षरों में लिखे हुए अपने दुर्भाग्य की सूचना मिल जाती है। तो यहाँ पर किसे कहा गया है? चिंता को कहा गया है।
अगला प्रश्न देखें। चौंक पड़ी युवती चकित चितवन निज चारों ओर पैर, हेर प्यारे को सेज पास नम्र मुख हंसी खिली। उपरोक्त काव्य पंक्ति किसकी है? निराला, पंत, महादेवी वर्मा, दिनकर। जूही की कली आपने पढ़ा होगा। जूही की कली का यह की यह पंक्ति है। आपका उत्तर हो जाएगा ए, निराला। निराला की कौन सी कविता? तो जूही की कली का है। अगला प्रश्न देखें। अस्ताचल चले रवि शशि छवि विभावरी में चित्रित हुई है देख यामिनी गंधा जगी। उपरोक्त काव्य पंक्ति किस कविता की है? बादल को गिरते देखा है, हिमालय जागो फिर एक बार, राम की शक्ति पूजा। तो आपका उत्तर हो जाएगा सी, जागो फिर एक बार। उत्तर होगा सी, जागो फिर एक बार, जो निराला की कविता है उसी की यह पंक्ति है। अगला प्रश्न, नहीं करब बर हर निर्मोहिया, बिता भरी तन बसत न तिन्ह तिनका, बग चल कांख तर तर रहिया, बन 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 फिरसी मसान जगबधि, घर आंगन ऊ बनोलिनी कहिया। विद्यापति का जो उपरोक्त पद है इसके बारे में सही कथन कौन सा है? यह पद भगवान शिव की स्तुति से संबंधित है। पद में पार्वती की माता मैना रानी के हृदय की व्यथा व्यक्त की गई है। इस पद में शिव को शमशान में रहने वाला बतलाया गया है। तो इनमें से सही कथन कौन सा होगा? एक दो होगा, दो तीन होगा, एक तीन होगा या एक दो तीन होगा? तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन, तीनों कथन सही हैं। लोकामति के भोर रे जो काशी तन तजे कबीरा, तो रामय कहाँ निहोरा रे। उपरोक्त पद की विशेषता क्या है? अंधविश्वास को दूर करने का प्रयास, ब्रह्मचर्य नियम के पालन पर जोर दिया गया, जीवात्मा और परमात्मा के संबंध में चर्चा। केवल एक, एक और दो, दो और तीन, एक दो तीन। तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा आपका एक, केवल एक सही है। देखिए, जो काशी तन तजे कबीरा तो रामय कहाँ निहोरा रे, केवल अंधविश्वास को दूर करने का प्रयास किया गया है। ये लोकमती ऐसा कहा जाता है, तो ये जो अंधविश्वास है उसी को दूर करने का प्रयास किया गया। कहीं पर भी इस पंक्ति में ब्रह्मचर्य नियम के पालन पर जोर नहीं दिया गया, तो दूसरा आपका गलत है। कहीं पर भी यहाँ पर जीवात्मा और परमात्मा के संबंधों की चर्चा नहीं की गई है, तो केवल एक आपका सही होगा।
मेरा तेरा मनुआ कैसे इन होई रे, मैं कहता हूँ आँखिन देखी, तू कहता कागद की लेखी, मैं कहता सुरझावन हारी, तू राख्यो उलझाई रे। कबीर की जो पंक्ति है इसका आशय क्या है? इसमें अनुभव सम्मत ज्ञान को ही प्रमाणिक मानना चाहिए बताया गया है, बिल्कुल सही है। मैं कहता हूँ आँखिन देखी तो कहता कागद लेखी, तो अनुभव सम्मत ज्ञान को ही प्रमाणिक मानना चाहिए। मैं कहता सुरझावन हारी, तू राख्यो उलझाई रे, कबीर ने जीवात्मा रूपी दुल्हन को शुद्ध करने की बात कही है। किसको सुलझाने की बात की जा रही है? मैं कहता सुरझावन हारी, तू राख्यो उलझाई रे, तो यहाँ पर जीवात्मा रूपी जो दुल्हन है उसको शुद्ध करने की बात की गई। कबीर ने तीनों पन, बचपन, जवानी, बुढ़ापा को माना है, तो बिल्कुल सही है। यहाँ पर उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन, तीनों सही है। अगला प्रश्न, सूर सिकत हठ नाव चलायो यह सरिता है सुखी, सूरदास के इस पद का आशय क्या है? बालू में नौका चलाना जिस प्रकार असंभव है उसी प्रकार गोपियों के हृदय में योग के उपदेश देने का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो यहाँ पर पहला ही विकल्प आपका सही है। पहला ही विकल्प देखें, सूर सिकत हठ नाव चलायो यह सरिता है सुखी, यानी बालू में नौका चलाना जिस प्रकार असंभव है उसी प्रकार गोपियों के हृदय में योग के उपदेश देने का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। अगला प्रश्न देखें, निम्न में से कौन सी प्रवृत्ति कृष्ण भक्ति काव्य शाखा की नहीं है? ध्यान देना, मैंने पूछा है नहीं है। श्री कृष्ण काव्य मूलतः वात्सल श्रृंगार और शांत रस में लिखा गया है। कवियों की भक्ति सखा भाव और दास्य भाव की है। निर्गुण ब्रह्म की भावना देखने को मिलती है नहीं। जब यहाँ पर हम सगुण भक्ति की बात कर रहे हैं, कृष्ण भक्ति की बात कर रहे हैं, तो निर्गुण तो हो ही नहीं सकता, सगुण भावना ही आपको देखने को मिलेगा। कृष्ण का ब्रह्म रूप में चित्रित है, चित्रण है, बिल्कुल सही है। तो इनमें से कौन सा गलत है, कौन सी, कौन सा इसमें नहीं होगा, तो आपका उत्तर होगा सी। कामानी का हृदय किस सर्ग को कहा जाता है? प्रश्न संख्या तेरह देखें तो आपका उत्तर हो जाएगा सी, लज्जा सर्ग। कामानी का हृदय लज्जा सर्ग को कहा जाता है। जूही की कली की विशेषता क्या है? जूही की कली और पवन का मानवीकरण किया गया है। नायिका जूही की कली नायक पवन के वियोग में है। यहाँ पर देखें, केवल एक सही है, केवल दो सही है, दोनों सही है या दोनों गलत है, तो आपका उत्तर होगा सी, एक और दो दोनों सही है। अगला प्रश्न देखें, आंसू कविता से संबंधित असत्य विकल्प कौन सा है? आंसू का मुख्य भाव विरह श्रृंगार है। आंसू का आधार असीम व्यक्ति है। आंसू के नायक को दुर्दिन में अपने गत वैभव विलासपूर्ण जीवन का स्मरण होता है। आंसू कविता का भाव वात्सल्य है। गलत। आंसू कविता का भाव वात्सल्य नहीं है, विरह श्रृंगार है। तो पंद्रह का आपका डी होगा। आओ बने शुभ साधना के आज से साधक सभी, निज धर्म की रक्षा करें, जीवन सफल होगा तभी। भारत भारती की इस पंक्ति का आशय क्या है? सच्चा साधक वही है जो अपने धर्म की रक्षा करे। बिल्कुल सही है, पहला ही विकल्प आपका सही होगा। आओ बने शुभ साधना के आज के साधक सभी, निज धर्म की रक्षा करें, जीवन सफल होगा तभी। यानी सच्चा साधक वही है जो अपने धर्म की रक्षा करे। तो सोलह का उत्तर ए होगा। यह गीत भुआली की है हवा हुजूर, यह गीत की है दवा हुजूर। किसकी किसकी गीत कहा गया है? बीच में जगह छोड़ दिया गया है। इस स्थान पर गीत फरोज की उपरोक्त पंक्ति में खाली स्थान पर किस रोग का नाम होगा? बुखार, सरदर्द, डायबिटीज, तपेदिक। उत्तर होगा डी, तपेदिक। यह गीत भुआली की है हवा हुजूर, यह गीत तपेदिक की है दवा हुजूर। तो यहाँ पर आपका उत्तर होगा डी, तपेदिक। लाख पंछी सौ हिरन दल, चांद के कितने किरण दल, झूमते वन फूल फलियां, खिल रही अज्ञात कलियां, हरित दुर्वा रक्त किसलय, पूत पावन पूर्ण रसमय। उपरोक्त पंक्ति किसकी है? सुमित्रानंदन पंत, महादेवी वर्मा, केदारनाथ अग्रवाल, भवानी प्रसाद मिश्र। तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, भवानी प्रसाद मिश्र, सतपुड़ा के जंगल। रापी से उठी हुई आंखों ने मुझे क्षण भर टटोला और फिर जैसे पति आए हुए स्वर में वह हंसते हुए बोला। मोचीराम कविता की उपरोक्त पंक्ति में रापी क्या है? लोहे की छोटी सी बिना हत्थे वाली हथौड़ी, छोटा सा थैला जो लंबी डोर वाला होता है, मखमली नोकदार जूता, जूतों की मरम्मत करने वाला उपकरण। तो उत्तर हो जाएगा आपका डी, जूतों की मरम्मत करने वाला जो उपकरण होता है उसे बोलते हैं रापी, जिसे आप साधारण भाषा में भी आप कह सकते हैं जो हत्थे वाली ये खुरपी होती है सीधी इस तरीके से रापी, यही रापी है जो हत्थे वाली खुरपी होती है लोहे की, तो यही है रापी, इसी को कहते हैं। अगला प्रश्न देखें, जनतंत्र के सूर्योदय में कविता की पंक्ति कौन सी है?
रक्तपात कहीं नहीं रक्तपात कहीं नहीं होगा, सिर्फ एक पत्ती टूटेगी, एक कंधा झुक जाएगा। सिर कटे मुर्गे की तरह फड़फड़ाते हुए जनतंत्र में, आदमी की तलाश में एक बार फिर तुम लौट जाना चाहोगे मुर्दा इतिहास में। यह जानकर कि तुम्हारी मातृभाषा उस महरी की तरह है जो महाजन के साथ रात भर सोने के लिए एक साड़ी पर राजी है। आपका उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन चार, उपरोक्त सभी। ये सभी की सभी पंक्तियां जनतंत्र के सूर्योदय में कविता की हैं। केदारनाथ अग्रवाल के किस कविता का मूल शीर्षक गीत है? मेरी धरती और मैं, किसान से, मांझी न बजाओ बंसी, प्यासी धरती की पुकार। आपका उत्तर हो जाएगा सी, मांझी न बजाओ बंसी। अगला प्रश्न, पलकों पर हौले हौले तुम्हारे फूल से पांव, मानो भूल कर पड़ते हृदय के सपनों पर मेरे। ये पंक्ति शमशेर बहादुर के किस कविता की है? भारत की आरती, एक पीली शाम, शाम होने को हुई, दूब। आपका उत्तर हो जाएगा डी, दूब कविता की यह पंक्ति है। शमशेर बहादुर की कविता भारत की आरती में किस नदी का भी जिक्र है? गंगा नदी, यमुना नदी, सरस्वती नदी, सरयू नदी। उत्तर हो जाएगा ए, गंगा नदी। पंक्ति तो आपको याद ही होगा। जन का विश्वास ही हिमालय है, भारत का जनमन ही गंगा है, हिंद महासागर लोकाशय है। ये पंक्ति तो पता ही होगा आप लोगों को। तो गंगा नदी का जिक्र किया गया है। जितने भी नए लोग हैं चैनल पर देख रहे हैं, जो हमारे व्यूवर्स हैं, वो ध्यान दें। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं UPHESC assistant professor के लिए या यूजीसी नेट के लिए, तो हमारे इस नंबर पर फ़ोन करके, व्हाट्सएप करके फ़ीस और सारी जानकारी ले सकते हैं। सुबह दस बजे पीडीएफ दिया जाता है, ढाई बजे लेक्चर दिया जाता है, रात में नौ बजे लाइव क्लास कराई जाती है, रविवार को साप्ताहिक टेस्ट सीरीज होती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें आप लोग कि जितना भी मैटर दिया जाएगा उससे अलग आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगला प्रश्न देखें। अब गिरा अब गिरा अब गिरा वह अटका हुआ आंसू सांध्य तारक सा अतल में, उपरोक्त काव्य पंक्ति किसकी है? जयशंकर प्रसाद, मैथिलीशरण गुप्त, महादेवी वर्मा, शमशेर बहादुर। उत्तर हो जाएगा डी, शमशेर बहादुर सिंह की है। एक पीली शाम, एक पीली शाम अगर कविता आपने पढ़ा होगा, एक पीली शाम, तो एक पीली शाम कविता की यह पंक्ति है।
भूल के मंदिर सुघर बहुमूल्य हृदय को विश्वास देते दान, प्राप्त श्लाघा से अयाचित मान, स्वप्न भाभी द्रव्य से अनुकूल। उपरोक्त काव्य पंक्ति किसकी है? सुमित्रानंदन पंत, महादेवी वर्मा, शमशेर बहादुर, निराला। उत्तर हो जाएगा सी, शमशेर बहादुर। शाम होने को हुई। अकाल और उसके बाद कविता कुल कितने पंक्ति की है? चार, आठ, बारह, सोलह। उत्तर हो जाएगा बी, आठ पंक्तियां हैं। मुक्तिबोध की कविता अंधेरे में की पंक्ति कौन सी है? ओ मेरे आदर्शवादी मन, ओ मेरे सिद्धांतवादी मन, अब तक क्या किया जीवन क्या जिया। उद्रंभीर वन अनात्म बन गए, भूतों की शादी में कनात से तन गए। मर गया देश अरे जीवित रह गए तुम। लोहित पिता को घर से निकाल दिया, जन मन करुणा सी माँ को हंकाल दिया। एक दो दो तीन एक तीन एक दो तीन, तो उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन। ये सभी पंक्तियां मुक्तिबोध की कविता अंधेरे में की हैं। दुनिया ना कचरे की ढेर की जिस पर दानों को चुगने चढ़ा हुआ कोई भी कुक्कुट, कोई भी मुर्गा यदि बांग दे उठे जोरदार बन जाए मसीहा। उपरोक्त पंक्ति किसकी है? नागार्जुन, रत्नाकर, मुक्तिबोध, दिनकर। आपका उत्तर हो जाएगा सी, मुक्तिबोध की यह पंक्ति है अंधेरे में कविता की। निम्न में से कौन सी पंक्ति अंधेरे में कविता की है? मिट्टी के लोंदे में किरगीले कणकण गुण है जनता के गुणों से ही संभव। भाभी का उद्भव गंभीर शब्द में और आगे बढ़ गए, जाने क्या कह गए। एकाएक उठ पड़ा आत्म का पिंजर, मूर्ति की ठठरी, नाक पर चश्मा, हाथ में डंडा, कंधे पर बोरा, बाह में बच्चा, आश्चर्य अद्भुत, यह शिशु कैसे? मेरे पास चुपचाप सोया हुआ यह था, संभालना इसको सुरक्षित रखना। तो ये तीन के तीनों पंक्तियां आप देखेंगे अंधेरे में कविता की हैं। जो महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं वो मैं आपको करा दे रहा हूं। अज्ञेय की कविता असाध्य वीणा में वीणा किस प्रदेश के गिरी प्रांत से आई थी बताया गया है? अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान। उत्तर हो जाएगा सी, उत्तराखंड। भाई अगर कविता आपने पढ़ा होगा तो पंक्ति आपको मिली होगी कि यह वीणा उत्तराखंड के गिरी प्रांतर से घने वनों में जहां तपस्या करते हैं ब्रह्मचारी, बहुत समय पहले आई थी। तो ये पूरा बताया गया है वहां पर। जिस किरीट तरु से वीणा बनी थी उस तरु की विशेषता क्या थी? उसकी गंध प्रवण शीतला के शीतला के कारण वासुकी नाग अपना फन फैलाकर सोता था। उस वृक्ष की जड़ें पाताल तक फैली थीं। शेर उसके छालों में रगड़कर अपनी कंधे खुजलाते थे। उसके कोटर में भालू रहा करते थे। तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा आपका डी, एक दो तीन चार, ये सभी सही हैं।
असाध्य वीणा कविता के बारे में सत्य कथन कौन सा है? असाध्य वीणा जीवन का प्रतीक है, किरीट तरु परम सत्ता का प्रतीक है, प्रियंवद व्यक्ति सत्ता का प्रतीक है। यहाँ पर भी उत्तर होगा आपका डी, एक दो तीन, कौन किसका प्रतीक है यह भी ध्यान रखना बहुत ही महत्वपूर्ण है। निम्न में से महादेवी वर्मा की पंक्ति कौन सी नहीं है? ध्यान देना, कौन सी नहीं है। जाग कर जग का पिक मत वाली, निज अमर प्रणय स्वर मदिरा से भर दे फिर नवयुग की प्याली। तो यहाँ पर जो ये पहली पंक्ति यही नहीं है, ये पहली पंक्ति सुमित्रानंदन पंत की है। द्रुत झगो झरो जगत के जीर्ण पत्र, द्रुत झरो जगत के जीर्ण पत्र की ये पंक्ति है महादेवी वर्मा सुमित्रानंदन पंत की। बाकी जो बी सी डी जो दिया गया है, दीप मेरे जल अकंपित की पंक्तियां हैं महादेवी वर्मा की। दूसरी होगी कहानी शून्य में जिसके मिटे स्वर धूल में खोई निशानी, उपरोक्त काव्य पंक्ति महादेवी वर्मा के किस कविता की है? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, पंथ रहने दो अपरिचित, पंथ रहने दो अपरिचित। अगला प्रश्न, सुमित्रानंदन पंत की कविता भारत माता में भारत माता को क्या नहीं कहा गया है? उदासिनी, सन्यासिनी, प्रवासिनी, निवासिनी। UPHESC वाले तो जरूर पढ़े होंगे इस पूरी कविता को। सन्यासिनी नहीं कहा गया है, बाकी उदासिनी भी कहा गया, प्रवासिनी भी कहा गया, निवासिनी भी कहा गया है। पंत की कविता भारत माता में भारत माता भारत माता को क्या नहीं कहा गया है? आठ पंक्तियों में है, आप देखेंगे आठ जगह आपको मिलेगा। सरदेंदु हासिनी, गीता प्रकाशिनी, लोक जीवनदायिनी, जीवन विकासिनी। तो आपका उत्तर हो जाएगा सी, लोक जीवनदायिनी नहीं कहा गया है। बाकी सारी चीजें आपको यहाँ पर मिलेंगी। अगला प्रश्न देखें, तूने ही पहले बहुदर्शिनी गाया जागृत का गाना, श्री सुख सौरभ का नवचारणी गूथ दिया ताना बाना। उपरोक्त काव्य पंक्ति सुमित्रानंदन पंत के किस कविता की है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, प्रथम रश्मि की यह पंक्ति है। आंसू से भीगे अंचल पर मन का सब कुछ रखना होगा, तुमको अपने स्मित रेखा से यह संधि पत्र लिखना होगा। उपरोक्त पंक्ति कामायनी के किस सर्ग की है? लज्जा सर्ग, श्रद्धा सर्ग, ईड़ा सर्ग, चिंता सर्ग। तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, लज्जा सर्ग का है। रणित रणित भृंग घंटावली झारित दान मधुनीर, मंद मंद आवत चलो कुंजर कुंज समीर। उपरोक्त काव्य पंक्ति किसकी है? बिल्कुल उत्तर हो जाएगा सी, बिहारी का है।
लंका नायक को विभीषण देव दूषण को दहें, जीवत मोहि क्यों जगतों जीवित को कहें। उपरोक्त काव्य पंक्ति किसकी है? अब जो लोग नहीं जानते होंगे तुरंत तुलसीदास लगा देंगे, जबकि केशवदास की रामचंद्रिका का सोलहवां प्रकाश का है। यहाँ पर जो देख रहे हैं यह पंक्ति केशवदास की रचना जो रामचंद्रिका है, रामचंद्रिका में जो सोलहवां प्रकाश है, अगर आपके पास रचना है तो आप देख लीजिए सोलहवां प्रकाश का है। अब मैंने सोलहवां प्रकाश बता दिया, दोहा तो आप देख लीजिएगा कि कौन सा दोहा है। चलिए, कुछ लोग अगर नहीं भी जानते ध्यान रखना, सातवां दोहा, सोलहवां प्रकाश में सातवां दोहा आप देखिए। रामचंद्रिका, केशवदास की जो रामचंद्रिका है उसका जो सोलहवां प्रकाश है उसमें सातवां दोहा देखिए, आपको ये मिल जाएगा। तुलसीदास का नहीं है, अब ध्यान रखिएगा। मैंने यह भी बता दिया किस प्रकाश में है, कौन सा दोहा है। रामचंद्रिका में कुल कितने प्रकाश हैं? बिल्कुल सी हो जाएगा। रामचंद्रिका में कुल प्रकाश की संख्या उनतालीस है। चढ़िबो मैन तुरंग पर चलिबो पावक माही, प्रेम पंथ ऐसो कठिन सब कोई निबहत नाही। उपरोक्त पंक्ति किसकी है? उत्तर हो जाएगा ए, रहीम की पंक्ति है। किसी एक को नई वधू की सहमी सी पायल ध्वनि, किसी दूसरे को शिशु की किलकारी, एक तीसरे को मंडी की ठेलम ठेल, ग्राहकों की स्पर्धा भरी बोलियां। असाध्य वीणा में वीणा के बजने की ध्वनि एक, दूसरे, तीसरे, चौथे आदि कहाँ तक बताया गया है? आठवें, बारहवें, पंद्रहवें, उन्नीसवें। उत्तर हो जाएगा ए, आठवें तक बताया गया है। किसी एक, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें ऐसे कहाँ तक बताया गया है? तो आठवें तक बताया गया है। अब अगर आपने कविता पढ़ी होगी तो आप खुद सोच रहे होंगे कि इन प्रश्नों को आप कर पा रहे हैं या नहीं, ये प्रश्न आपको नया लग रहा है या नहीं। भाई हमारे यहाँ ऐसा नहीं कि घिसे पिटे वही पुराने जो पहले के प्रश्न हैं वही करा दिए जाएं। अब ऐसे प्रश्न नहीं आते हैं परीक्षा में, आप लोग खुद देख रहे हैं। भाई साहित्य वही है तो बनाना प्रश्न वहीं से है, तो कब तक वही प्रश्न चलेंगे? कुछ नई चीज़ें तो आपको मिलेंगी और सिलेबस के अंदर से भी होना चाहिए। तो आप देख रहे हैं सिलेबस के अंदर से भी है, नए प्रश्न भी आपको लग रहे होंगे अगर आपने पढ़ा है और ध्यान नहीं दिया है तो इस तरीके के अगर प्रश्न पूछे जाएंगे तो फिर गलत हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा। इसलिए अभी इतना समय है कि पूरी ईमानदारी के साथ अगर आप लगते हैं तो प्रश्न बहुत आराम से आप कर लेंगे। आज हम सहरातियों को पालतू मलंच पर संवरी जूही के फूल से सृष्टि के विस्तार का, ऐश्वर्य का, औदार्य का उपरोक्त पंक्ति किस कविता की है? तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, कलगी बाजरे की। और अक्सर यहाँ से परीक्षा में आप देखेंगे यूजीसी नेट में प्रश्न पूछा गया है।
यह दीप अकेला कविता में दीप को क्या नहीं कहा गया है? जन, पंडुब्बा, समिधा, हवि। प्रश्न संख्या 45 और 46 दोनों एक साथ देखें। यह दीप अकेला कविता में दीप को क्या नहीं कहा गया है? मधु, गोरस, अंकुर, अमृत फल। 45 और 46 एक साथ दोनों देखें आप। देखिए 45 का उत्तर हो जाएगा डी, हवि नहीं कहा गया है, हवि नहीं कहा गया है। 46 में देख, देखें अमृत फल नहीं कहा गया है। यह दीप अकेला अगर आपने पढ़ा होगा तो पंक्ति आपको पता होगा कि यह जन है, यह जन है गाता गीत जिन्हें फिर और कौन गाएगा। पनडुब्बा क्या कहा गया? पनडुब्बा, पनडुब्बा ये मोती सच्चे फिर कौन कृत लाएगा, पनडुब्बा कहा गया। अगली पंक्ति समिधा, समिधा ऐसी आग हठीली बिरला सुलगाएगा, तो इसे समिधा भी कहा गया। और उसके बाद की पंक्ति यह अद्वितीय, यह मेरा, यह मैं स्वयं विसर्जित, यह मधु है। तो पहले तो जन कहा गया था कि यह जन है गाता गीत जिन्हें फिर कौन गाएगा, तो यह मधु है स्वयं काल की मौना का युग संचय, मधु कहा गया। मधु के बाद कहा गया यह गोरस जीवन कामधेनु का अमृत पूत पय, तो गोरस भी कहा गया। और उसके बाद कहा गया कि यह अंकुर, यह अंकुर फोड़ धरा को रवि को तकता निर्मय, अमृत फल नहीं कहा गया। यह प्रकृत स्वयंभू ब्रह्म आयुत, इसको भी शक्ति दे दो, यह दीप अकेला स्नेह भरा है गर्भ भरा मदमाता पर। तो अगर आपने पढ़ा होगा तो इस तरीके के भी परीक्षा में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। चला रहे थे एक नहीं दो नहीं तीन तीन चक्र, नागार्जुन की कविता खुरदरे पैर की उपरोक्त पंक्ति में रेखांकित शब्द का आशय क्या है? तीन तीन चक्र, इसका आशय क्या होगा? तीन तीन चक्र का ऑटो रिक्शा, रिक्शा, इक्का, हाथ गाड़ी, तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, रिक्शा। कहाँ गया धनपति कुबेर वह, कहाँ गई उसकी वह लंका, नहीं ठिकाना कालिदास के व्योम प्रवाही गंगा जल का। यह काव्य पंक्ति किस कविता की है? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, बादल को घिरते देखा है। अब जिनको नहीं पता होगा वो क्या कहेंगे कि कालिदास। कहाँ गया धनपत कुबेर वह, कहाँ गई उसकी वह अलका, नहीं ठिकाना कालिदास के। कालिदास शब्द देखेंगे और कहेंगे कालिदास की है। भाई बादल को घिरते अगर आपने नहीं पढ़ा है तो एक बार कविता जरूर पढ़ लें। इसी तरीके के प्रश्न आते हैं कि जहाँ बहुत पढ़कर लोग जाते हैं और वहाँ जाकर फिर भ्रमित हो जाते हैं कि आखिर ये पंक्ति किसकी है, या तो भ्रमित होंगे या तो जल्दबाजी में गलत करेंगे।
धूरी धूसर है तो क्या, यूं तो मृत मात्र गात्र भी, वस्त्र के वलकलों से तो है सुरम्य सुपात्र भी। उपरोक्त काव्य पंक्ति किसकी है? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, मैथिलीशरण गुप्त की रचना जो साकेत है, साकेत का जो नवम सर्ग है जो आपके पाठ्यक्रम में है, साकेत, साकेत का जो नवम सर्ग है वहीं से ये पंक्ति, वहीं की यह पंक्ति है। साकेत का नौवां सर्ग जो है उसी की यह पंक्ति है। सतपुड़ा के जंगल में गोंड जनजाति किसको पालकर बैठे हैं? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, मुर्गे और तीतर। पचास का उत्तर ए हो जाएगा। वैसे साहित्य की एक झलक में तीस प्रश्न कराते हैं, लेकिन कल भी नहीं हुआ था तो इसलिए मैंने तीस के बजाय पचास प्रश्न दे दिया। प्रश्न आपको कैसे लगे और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि अगर इन प्रश्नों को आप हल करते तो आपके कितने प्रश्न सही होते। और एक चीज़ और ध्यान रखना, यदि आप जुड़ना चाहते हैं हमसे, पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, तो हमारे इस नंबर पर फ़ोन करके, व्हाट्सएप करके फ़ीस और सारी जानकारी आप लोग ले सकते हैं। और अभी इतना समय है कि अगर आप पूरी ईमानदारी मेहनत के साथ जुड़ते हैं, पूरी निष्ठा के साथ अपने लक्ष्य के प्रति समर्पित होना चाहते हैं, तो अभी इतना समय है कि बहुत आराम से आप कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, प्रश्न आपके समझ में आए होंगे। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आप लोगों के कमेंट का इंतजार रहता है। तो बाकी हम लोग फिर मिलेंगे कल।